हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल HINDI GYAN में। मैं हेम गहतोड़ी आज आप लोगों के समक्ष लाया हूँ हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा। जो हिंदी साहित्य है उसके इतिहास लेखन की परंपरा, अर्थात कहाँ से हिंदी साहित्य का इतिहास लिखना प्रारंभ हुआ, किस लेखक ने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखा, किस भाषा में लिखा और कौन-कौन से ऐसे लेखक हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है या फिर हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित पुस्तकें लिखी हैं और उनमें किस प्रकार का वर्णन किया है। देखिए, हम बात करते हैं हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का जो वास्तविक सूत्रपात है वह 19वीं शताब्दी से माना जाता है। देखो, आप सब जानते हैं, आप सब साहित्य के बारे में जानते हैं कि मध्यकाल में जो वार्ता साहित्य लिखा गया था, जैसे कि 84 वैष्णवों की वार्ता, 252 वैष्णवों की वार्ता, भक्तमाला, ये सब जो कवियों के व्यक्तित्व और कृतित्व का इनमें आपको परिचय मिल जाएगा, लेकिन इसे इतिहास लेखन नहीं कहा जा सकता। इतिहास लेखन के लिए जो कालक्रमानुसार वर्णन अपेक्षित होता है उसका इनमें नितांत अभाव है इन वार्ता ग्रंथों में, इसीलिए इन्हें साहित्य का इतिहास ग्रंथ तो नहीं माना जा सकता है। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन में जो उल्लेख हुआ है उसके बारे में हम बताते हैं। आपके समक्ष प्रस्तुत है हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के प्रमुख ग्रंथ। आप देख रहे हैं हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रमुख ग्रंथ, तो हम इसी पर बात करेंगे आज। सबसे पहले हम देखते हैं जो लेखक हैं उनका नाम है गार्सा द तासी। गार्सा द तासी ने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रथम ग्रंथ जो है वह गार्सा द तासी का है। मैं इसके बारे में थोड़ा विस्तृत चर्चा करना चाहूँगा। हो सकता है हमारा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, आप अंत तक सुने। यह बहुत ही उपयोगी है। यह B.A के विद्यार्थियों के लिए, M.A के विद्यार्थियों के लिए, जो हिंदी के विद्यार्थी हैं, साथ में CTET, NET और L.T और प्रवक्ता, जो भी विद्यार्थी इन सब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह बहुत ही उपयोगी है। सबसे ज़्यादा यह प्रश्न आता है कि हिंदी साहित्य के इतिहास का जो पहला ग्रंथ है वह किसने लिखा? किसने लिखा? गार्सा द तासी ने। किस भाषा में लिखा? फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। और उनकी पुस्तक का नाम क्या है? इस्तवार द ला लेत्रित्यु एंदुई हिंदुस्तानी। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो यह था हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ।
इनके बारे में हम और भी चर्चा करते हैं। देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की जो परंपरा का सूत्रपात है वह किसी हिंदी भाषी व्यक्ति के द्वारा न होकर फ्रेंच भाषा के विद्वान गारसाद तासी द्वारा लिखा गया और उनकी पुस्तक का नाम क्या है? इस्तवार दलाल लित्रेत्यु एंदुई हिंदुस्तानी। यह ग्रंथ कब प्रकाशित हुआ था? इसका जो पहला भाग है वह 1839 में आया था और जो दूसरा भाग है वह इधर पर नहीं दिया गया है, वह 1847 में आया था। तो आप लोग इतना जान चुके हैं। देखिए, यह अगर हम कहें कि इस ग्रंथ में हिंदी और उर्दू के अनेक कवियों का वर्णानुक्रम में इन्हें प्रस्तुत किया गया। यद्यपि जो गारसाद तासी थे उनके विभाजन में जो उन्होंने इतिहास लिखा उसमें अनेक कमियां हैं, जैसे काल विभाजन का कोई प्रयास नहीं किया गया और कवियों का कालक्रमानुसार वर्गीकरण न करना तथा युगीन परिस्थितियों का विवेचन न करना, यह इनकी सबसे बड़ी कमी रही। इसलिए इसे हम इतिहास ग्रंथ कहने में कोई संकोच नहीं करते। हम इसे हिंदी काव्य के देखिए, अगर इसमें ये सारी चीज़ें होती, कवियों का कालक्रमानुसार वर्गीकरण होता और काल विभाजन होता तो हम इसे इतिहास कहते, साहित्य का इतिहास कहते। लेकिन क्या है, इस ग्रंथ में पहली बार हिंदी काव्य के इतिहास को प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया है, साथ ही कवियों के रचना काल का निर्देश भी किया गया है। इसे इतिहास ग्रंथ कहने में किसी को संकोच नहीं है, लेकिन अनेक न्यूनताओं के कारण, अनेक न्यूनताओं के होने पर इस ग्रंथ को हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा में प्रथम ग्रंथ होने का गौरव निसंकोच दिया जा सकता है। हम इसे इतिहास की तरह में यह लिखा गया है, इसमें कवियों का परिचय दिया गया है और लेकिन इसमें काल विभाजन का कोई वर्णन नहीं है, काल विभाजन नहीं किया गया है, कवियों को कालक्रमानुसार नहीं लगाया गया है, इसलिए हम इसे साहित्य लेखन नहीं कहेंगे। यह केवल एक हमारे पास एक डेटा है। दूसरा जो है वह शिव सिंह सेंगर हैं, विद्वान जो दूसरे हैं हिंदी साहित्य का इतिहास जिन्होंने लिखा है। शिव सिंह सेंगर की जो पुस्तक है उसका नाम है शिव सिंह सरोज। इसमें लगभग हजार कवियों का जीवन वृत्त है। यह अठारह सौ तिरासी, एटीन एटी थ्री ईस्वी में यह शिव सिंह सरोज लिखी गई। इसमें लगभग एक हजार छोटे बड़े कवि जिनकी जीवन चरित्र और साहित्यिक कृतियाँ और कविताओं के उदाहरण दिए गए हैं। देखिए, शिव सिंह सेंगर ने प्रायः सभी कवियों का रचनाकाल एवं जन्मकाल भी दिया है, यद्यपि आज उनमें से अधिकांश अविश्वसनीय भी हैं। देखिए, उस समय की परिस्थितियां कुछ और थी। उस समय आ, हमारे पास डेटा नहीं था। आज हमारे पास काफ़ी सारा मैटर है, काफ़ी सारी लाइब्रेरी है, हमारे पास कंप्यूटर है और उस समय इन चीज़ों का अभाव था। इस वजह से काफ़ी ऐसी कृतियाँ हैं कृतियाँ हैं जिनमें हम कह सकते हैं कि वह प्रमाणिक नहीं है, जो अविश्वसनीय है। इतिहास लेखन के लिए जिस तटस्थता, पर्यवेक्षण एवं वर्गीकरण की क्षमता की अपेक्षा की जाती है, उसका नितांत अभाव इस ग्रंथकार में दिखाई पड़ता है। अनेक त्रुटियां हैं, अनेक त्रुटियों से युक्त होने पर भी शिव सिंह सरोज में तत्कालीन समय तक उपलब्ध हिंदी कविता संबंधी जानकारी को एक स्थान पर एकत्र करने का सराहनीय प्रयास किया गया है। जो बाद के साहित्यकार हुए हैं उन्होंने इस ग्रंथ में दी गई सामग्री का उपयोग करते हुए अपने इतिहास ग्रंथों की रचना की है। आप अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल को पढ़ेंगे तो वहाँ पर उन्होंने लिखा है कि उन्होंने शिव सिंह सेंगर की शिव सिंह सरोज से काफ़ी सारी जानकारी ली है अपने इतिहास ग्रंथ की रचना करने में। तीसरे हम बात करते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन की। देखिए, जॉर्ज ग्रियर्सन ने जो इतिहास लिखा उसका नाम है the modern vernacular literature of Hindustan. इन्होंने इस इतिहास ग्रंथ की रचना 1888 ईस्वी में की थी। इसमें एक चीज़ देखेंगे आप लोग, अनेक विद्वानों ने, जिनमें कि किशोरीलाल गुप्त प्रमुख हैं, इस ग्रंथ को सही अर्थों में हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास माना है। इस इतिहास ग्रंथ में पहली बार कवियों और लेखकों को कालक्रम से वर्गीकृत किया गया है, साथ ही उनकी प्रवृत्तियों पर भी प्रकाश डाला गया है। तो ग्रियर्सन ने अपने इतिहास में लिखा है कि उन्होंने शिव सिंह सेंगर, गारसाद तासी के द्वारा जो सामग्री इकट्ठी की गई थी, एकत्रित की गई थी, उसका उन्होंने प्रयोग किया है। उन्होंने अपने इतिहास ग्रंथ में यह सब लिखा है। देखिए, आपके समक्ष है कि कवियों का कालक्रमानुसार वर्गीकरण उन्होंने किया था। काल विभाजन का पहला प्रयास जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया था। हमारे अगले जो लेखक हैं वह मिश्र बंधु हैं। मिश्र बंधु की जो इतिहास रचना है वह मिश्र बंधु विनोद है। यह 1913 ईस्वी में इन्होंने इसकी रचना की थी। इसमें 5000 कवियों को स्थान दिया गया और काल विभाजन का इसमें भी प्रयास किया गया। देखिए, ऊपर भी लिखा है काल विभाजन का प्रयास, नीचे भी लिखा पहला प्रयास लिखा है। हालांकि जॉर्ज ग्रियर्सन प्रयास कर चुके थे इसका, तो मिश्र बंधु ने भी काल विभाजन का प्रयास किया था। अच्छा, मिश्र बंधु विनोद बहुत महत्वपूर्ण है। इसकी रचना चार भागों में की गई है। जो चीज़ें यहाँ पर उपलब्ध नहीं है वह मैं आपको बता दे रहा हूँ। यह चार भागों में प्रकाशित हुई और जो तीन भाग थे वह 1913 1913 में, यहाँ पर लिखा हुआ है 1913, तो जो तीन भाग थे वह 1913 में प्रकाशित हो चुके थे और जो चौथा भाग था वह 1914 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था।
मिश्र बंधु विनोद जो है एक विशाल काय ग्रंथ है जिसमें लगभग पाँच हजार कवियों के संबंध में विवरण दिया गया है। आप समझ सकते हैं कि पाँच हजार कवियों का विवरण देना, उनका डेटा इकट्ठा करना एक बहुत ही कठिन काम है। उन्होंने सारे रचना काल को आठ खंडों में विभक्त किया। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के इतिहास में स्वयं ये स्वीकार करते हैं, उनके द्वारा जो कहे गए शब्द हैं वह यह है कि रीतिकाल के कवियों के परिचय लिखने में मैंने प्रायः उक्त ग्रंथ अर्थात मिश्रबंधु विनोद से ही विवरण लिए हैं। तो मिश्रबंधु विनोद की अपने आप में मिश्रबंधु विनोद बहुत महत्वपूर्ण है, जिसने हमें हिंदी साहित्य के इतिहास को आज जो हम स्पष्ट रूप से पढ़ पा रहे हैं वह गार्सादतासी, शिव सिंह सरोज, जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्रबंधु जैसे विद्वानों की देन है। उसके बाद हमारे अगले विद्वान आते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो भूमिका हिंदी साहित्य के इतिहास में है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन में है, वह अद्वितीय है, वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। हिंदी साहित्य का इतिहास नाम से जो पुस्तक आई वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आई। इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में इनका इतिहास प्रकाश में आया। इन्होंने काल विभाजन किया, इतिहास दर्शन दिया और नामकरण का सुस्पष्ट आधार देने वाले प्रमुख प्रथम कवि हैं जो, प्रथम लेखक हैं जो, वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। नामकरण का जिन्होंने सुस्पष्ट आधार दिया। क्वेश्चन आ जाता है, नामकरण के सुस्पष्ट आधार किसने दिया था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहासकारों में रामचंद्र शुक्ल का जो नाम है वह सर्वोपरि है। उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हिंदी साहित्य का इतिहास नामक ग्रंथ हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा। यह प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है कि हिंदी साहित्य का इतिहास हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया, जिसे बाद में स्वतंत्र पुस्तक के रूप में दिया गया। आचार्य शुक्ल ने साहित्य के इतिहास के प्रति एक निश्चित और सुस्पष्ट दृष्टिकोण का परिचय देते हुए यह सिद्धांत स्थापित किया है कि, सुन लेंगे एक बार, प्रत्येक देश का साहित्य, उनका मानना क्या है, प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ-साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उसका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। ऐसा मानना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, उन्होंने काल विभाजन भी किया। काल विभाजन में उन्होंने मिश्र बंधुओं की थोड़ा सा खिंचाई भी की है। उन्होंने टिप्पणी की है कि सारे रचना काल को केवल आदि, मध्य, पूर्व, उत्तर इत्यादि खंडों में बांटकर आंख मूंद कर बांट देना, यह भी न देखना कि किस खंड के भीतर क्या आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, किसी वृत्त संग्रह को इतिहास नहीं बना सकता, ऐसा उन्होंने मिश्र बंधु विनोद के लिए कहा था। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो इतिहास है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप जानते हैं जो उन्होंने हिंदी साहित्य के 900 वर्षों के इतिहास को चार कालों में विभक्त कर दिया था और जिसका नाम उन्होंने यहाँ पर उन्होंने सबसे पहले वीरगाथा काल नाम दिया, फिर पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल और आधुनिक काल, इस प्रकार से उन्होंने नाम दिया। अब हम बात करते हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। देखिए, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी शुक्ल के उपरांत यदि किसी अन्य विद्वान की मान्यता को हिंदी जगत ने नतमस्तक होकर स्वीकार किया है तो वह हैं केवल और केवल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, जिन्होंने आदिकाल के संबंध में पर्याप्त कार्य किया। अब तक साहित्य के इतिहास से संबंधित उनकी जो पुस्तकें आई हैं वह हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास। केवल अकेले एक ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात को नकारा और उन्होंने माना कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे कि उन्होंने शुक्ल जी की कई बातों पर प्रश्न चिन्ह लगाया। द्विवेदी जी ने उन ग्रंथों की प्रामाणिकता पर भी प्रश्न चिन्ह, शुक्ल जी ने जिन ग्रंथों का आधार, देखिए वीरगाथा का, एक मिनट, वीरगाथा का नामकरण शुक्ल जी ने जिन ग्रंथों के आधार पर किया उन पर द्विवेदी जी ने प्रश्न चिन्ह लगाया। इसी प्रकार शुक्ल जी ने जैसे भक्ति आंदोलन के उदय का प्रमुख कारण पराजित हिंदू जाति की निराशा को माना, वहीं द्विवेदी जी ने इसका खंडन किया। वे यह भी मानते हैं कि भक्ति का उदय इस्लाम के प्रभाव से नहीं हुआ, ऐसा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का मानना है। तो मेरा कहना यह है कि अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की बात का कोई खंडन करता है तो वह हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। उसके बाद अगला देखेंगे, देखिए द्विवेदी जी में क्या था, नवीन सामग्री और नूतन दृष्टि, और शुक्ल जी के अनेक निष्कर्षों से असहमत थे हजारी प्रसाद द्विवेदी। उन्होंने यह साहस दिखाया कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बातों का खंडन किया। आगे हम बात करते हैं डॉक्टर रामकुमार वर्मा। देखिए डॉक्टर रामकुमार वर्मा, इन्होंने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा 1938 ईस्वी में। डॉक्टर रामकुमार वर्मा हिंदी जगत के एक नाटककार एवं एकांकीकार के रूप में अधिक प्रसिद्ध रहे। यद्यपि उन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास को दो भागों में प्रकाशित करने की योजना को क्रियान्वित करने का भी प्रयास किया है। उनका जो पहला भाग है वह है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, जो 1938 में लिखा गया। उसके बाद डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा आते हैं। धीरेन्द्र वर्मा ने, आप देखेंगे, धीरेन्द्र वर्मा ने हिंदी साहित्य नामक इतिहास लिखा, हिंदी साहित्य नामक पुस्तक लिखी। उसके बाद आते हैं डॉक्टर भगीरथ मिश्र।
भगीरथ मिश्र ने हिंदी काव्य शास्त्र का इतिहास लिखा। उसके बाद डॉक्टर नगेंद्र, जिनका नाम काफ़ी जाना माना नाम है, डॉक्टर नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र रीतिकाल की भूमिका नामक पुस्तक लिखी। डॉक्टर नगेंद्र को आपको हिंदी के साहित्य का इतिहास नाम से डॉक्टर नगेंद्र की पुस्तक आपको मिल जाती है। हालांकि डॉक्टर नगेंद्र रीतिकाल की भूमिका डॉक्टर नगेंद्र ने लिखी है। उसके बाद आ जाते हैं डॉक्टर गणपत चंद्र गुप्त। यह मैं इतिहास आपको इसलिए बता दे रहा हूँ कि पुस्तकों के नाम आते हैं। कहा जाता है कि हिंदी भाषा और साहित्य किसकी पुस्तक है, बाबू श्याम सुंदर दास की, या फिर बाबू श्याम सुंदर दास की इनमें से कौन सी पुस्तक है। तो इसी वजह से आज मैं आप लोगों के सामने ये टॉपिक लेके आया हूँ। डॉक्टर गणपत चंद्र गुप्त का हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास है। इसी प्रकार से आप और भी पुस्तकों को देख सकते हैं। और इसमें डॉक्टर बच्चन की पुस्तक है हिंदी साहित्य का आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी का है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। इसी प्रकार से और भी सारी बुक्स हैं, ये आप देख सकते हैं। ये सारे इतिहास यहाँ पर आपके समक्ष रखे गए हैं, तो आप लोग इन्हें देख सकते हैं। अगर आप चाहें किसी भी इतिहास को पढ़ना चाहें तो आप उन्हें मंगा सकते हैं, खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो यह था आज का हमारा टॉपिक और आज हमने जाना हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा को, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन में कौन-कौन से लेखक हैं, कौन-कौन से रचनाकार हैं, कौन-कौन से इतिहासकार हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखा है। सबसे पहले जैसे कि गार्सा दतासी फ्रांस, फ्रेंच भाषा के विद्वान हैं, उन्होंने फ्रेंच भाषा में लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से हमारा इतिहास यह चल रहा है। तो मित्रों, आपको यह वीडियो कैसी लगी, ज़रूर इसे लाइक करें। अगर आपको यह अच्छा लगता है तो लाइक करें और इसे शेयर करें। धन्यवाद।